दोस्तों, आप जानते हैं कि ये क्या है, यानी कि ये किस चीज़ की नोटबुक है। तो देखिए, जब मैंने English सीखी थी तो उस टाइम पर मैंने दो नोटबुक बनाई थी। एक थी english grammar के लिए और दूसरी थी english vocabulary के लिए। अब देखिए, english grammar तो हमको आ जाती है, english grammar को तो हम कहीं ना कहीं से पढ़ लिख कर सीख जाते हैं कि भाई किस सेंटेंस को किस स्ट्रक्चर के द्वारा बनाना है, टेंसेज क्या होते हैं, मॉडल्स क्या होते हैं। लेकिन सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है बच्चों को वो क्या है, वो है आपकी वोकैब की, यानी कि उनकी जो vocabulary है वो बिल्कुल कमज़ोर होती है। इसीलिए आप english grammar जानते हुए भी आप जो है सेंटेंसेस को नहीं बना पाते हैं। सबसे बड़ा जो आपका कारण है वो यही है कि आप english grammar जानते हैं लेकिन उसके बाद भी आप सेंटेंसेस नहीं बना पाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिर अपनी vocabulary को आप किस तरह से एनहेंस कर सकते हैं, किस तरह से इंक्रीज़ कर सकते हैं, यानी कि उसकी जो लेंथ है उसको किस तरह से इंक्रीज़ कर सकते हैं। इंक्रीज़ का मतलब होता है बढ़ाना, यानी कि बढ़ता बढ़ते जाना। डिक्रीज़ का मतलब होता है कम होते जाना। अब देखिए, अब आपको क्या करना है, आपको सिर्फ एक फार्मूला यूज़ करना है और वो फार्मूला हंड्रेड परसेंट मुझसे लिखा कर ले लो कि आपकी जो वोकैब है उसको एनहेंस कर देगा। अब आपको क्या करना है, मैंने आपको पहले भी कई वीडियोस में ये बात बताई है और एक बार फिर से आप इसको सुन लीजिए। आपको क्या करना है कि आपको एक कॉपी बनानी है। जिस तरह से मैंने ये कॉपी बना रखी है ये वाली, इस तरह से आपको भी एक कॉपी बनानी है और उस कॉपी में आपको क्या करना है, सुबह से लेकर और शाम तक जितने भी आप वर्ड्स का यूज़ करते हैं उन सभी वर्ड्स को आपको Hindi में लिखना है, English में नहीं, Hindi में। जब आप उन सबको Hindi में लिख दोगे उसके बाद आपको क्या करना है, आपको उन सब की गूगल ट्रांसलेट से English ट्रांसलेट कर देनी है। यानी कि भाई जैसे कि कोई काम है करना, कहीं पर जाना या फिर किसी को कोई सलाह मशवरा देना, किसी के बीच में टांग अड़ा देना, इन सब की English क्या होती है, इन सब के इंग्लिश वर्ड क्या होते हैं, इन सबको आपको लिख लेना है, यानी कि जिनको आप सुबह से शाम तक यूज़ करते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि भाई एक दिन में आप अपनी पूरी वोकैब को यूज़ कर लेते होंगे। Hindi की तो वोकैब है आपके अंदर, तो वो Hindi की वोकैब की जगह अब आपको English के वोकैब रखनी है। अब दूसरे दिन भी आपको यही करना है, तीसरे दिन भी आपको यही करना है। अभी आपको English ट्रांसलेशन नहीं करना है, सिर्फ अपनी Hindi की वोकैब लिखनी है। जब आप इन सबको लिख लोगे उसके बाद अब आपको क्या करना है, इन सबको Hindi से English में ट्रांसलेट कर देना है गूगल ट्रांसलेट के द्वारा। आप गूगल में सर्च करना Hindi टू English, तुरंत आपके पास खुलकर आ जाएगा गूगल ट्रांसलेट, और वहाँ आपको एक साइड में Hindi टाइप करनी है और एक साइड में English अपने आप आ जाएगी। और फिर आपको उनकी English लिख लेनी है। अब आपको क्या करना है, उनको कम से कम दस से बीस बार लिख लिख कर देखना है, जिससे कि वो अच्छे से आपके याद हो जाएं और आप उन्हें भूलें ना। लेकिन ये हमारी प्रवृत्ति है कि हम हमेशा चीज़ को जब तक अपनी लाइफ में यूज़ नहीं करते भूल जाते हैं। क्योंकि आपने देखिए अपनी क्लासेस पढ़ी है, स्कूल में आपने पढ़ा है चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं स्कूल में भी, लेकिन आप फिर भी वो जो उस टाइम पर जो आपको याद था उसको भूल गए। क्यों? क्योंकि आपने अपनी डेली लाइफ में उसे नहीं उतारा। अब आपको क्या करना, आपने जो भी वर्ड्स यूज किए हैं, अब आपको वहाँ पर हिंदी के स्थान पर, जब आप हिंदी बोलते हैं ना, हिंदी के स्थान पर उन वर्ड्स को उठाकर यूज़ करना है। जैसे कि आप बोलते हैं कि भाई यह काम करना तो इसकी आदत है या फिर इसकी प्रवृत्ति है, मतलब ये ऐसे ही काम करेगा, तो मतलब प्रवृत्ति का मतलब क्या होता है, टेंडेंसी, इस तरह से। तो मैंने भी तो अपनी वोकैब है वो उसको ऐसे ही तैयार किया था। देखिए जैसे कि मैंने इसमें बहुत सारे वर्ड्स लिख रखे हैं जिनको मैं ज़्यादातर अपनी डेली लाइफ में यूज़ करता हूँ और वो ही मैंने अच्छे से कंप्लीट कर रखे हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर्चुनेट मतलब भाग्यशाली, या फिर होता है एक रिफ्ट। रिफ्ट का मतलब होता है दरार या फिर कोई मनमुटाव करना। किसी के बीच कोई दरार आ जाती है ना, जैसे दो दोस्तों के बीच में दरार आ जाती है या फिर किसी के बीच में मनमुटाव हो जाता है, इस तरह के। और वर्ड्स देखिए, और मैंने इसमें लिखा हुआ है रिकनसाइल, इसका मतलब होता है मेल मिलाप करना या फिर किसी का मेल मिलाप करवा देना। दूसरा मैंने लिखा है डोमिनेट, डोमिनेट का मतलब होता है हावी होना, प्रभुता करना। तो इसी तरह से जो जो मेरी डेली की वोकैब है वो मैंने कॉपी में लिख रखी है और आपको भी ऐसे ही करना है। तब आप जहाँ क्या करोगे, आप धीरे धीरे उनको यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे। अब जहाँ पर भी आपको वो वर्ड आए तो आपको तुरंत याद आना चाहिए कि भाई मैंने English का जो इसका English मीनिंग है वो मैंने वहाँ पर ऐसे लिखा है, तो मैं इसके स्थान पर इसको ऐसे बोलूँगा। तो इस तरह से आपकी वोकैब इंक्रीज़ होगी। ऐसे नहीं होगी कि आपने पाँच पाँच वर्ड डेली याद करें, फिर आप जो है दस दिन बाद वो जो दसवां दसवां दिन होगा वही वर्ड याद रहेंगे और जो पहले दिन के वर्ड उनको भूल जाओगे। ऐसे नहीं, आपको शुरुआत करनी है डेली वोकैब से, जिनको आप डेली यूज़ करते हैं वहाँ से। उसके बाद धीरे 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 आपका जैसा मन करे आप ऐसे कर सकते हैं जब आपका बेस अच्छा बन जाएगा। तो यही थी मेरी एक वोकैब की टिप्स। और जो है grammar देखिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपको English बोलने के लिए। कुछ ग्रामर्स के रूल्स हैं, कुछ स्ट्रक्चर्स हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और यदि आपको उनके बारे में जानना है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट Topics हैं जो कि english grammar में पढ़ने चाहिए सिर्फ spoken English के लिए। और यदि आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं भाई, तब तो आपको पूरी पढ़नी पड़ेगी, उसमें कोई भी कहीं पर भी ढिलाई नहीं होगी। तो यही थी मेरी आज की टिप्स। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी है ज़रूर बताइएगा, और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक अच्छा सा कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.